नमस्कार दोस्तों, आप सब लोगों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम kramaagat sankhyaon ka Yog निकालना सीखेंगे। हम इसमें टोटल चार प्रश्न शामिल कर रहे हैं। चारों प्रश्न को सॉल्व करेंगे। चारों प्रश्न अलग अलग प्रकार से शामिल किए गए हैं। किसी भी तरीके से आपके एग्जाम में प्रश्न आ सकता है। जैसा कि हमने यहाँ से स्टार्ट किया है पहला प्रश्न इक्कीस से, और यानी पहली संख्या हमारी इक्कीस है, लास्ट की संख्या पचहत्तर है। तो किस तरीके से सॉल्व करना है वो तरीका इसमें सीखेंगे। इसमें डिफरेंस देखना है कि ये तो लगातार संख्या जैसे इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, इसी तरीके से संख्या पचहत्तर तक है। ठीक है, तो इसका बेसिक फार्मूला होता है। सबसे पहले इसमें देखना होता है कि कुल पदों की संख्या कितनी है। दूसरी बात, इसमें सार्व अंतर देखना पड़ता है, यानी दोनों संख्याओं के बीच में अंतर कितना है। ये तो लगातार है, यानी एक का अंतर, एक एक जोड़ा जा रहा है। इक्कीस के बाद आती है बाईस, बाईस के बाद तेईस, तेईस के बाद चौबीस, यानी यहाँ पर सार्व अंतर कितना हो गया, एक। तो यहाँ पर बेसिक फार्मूला जो है, पहली बात हमें n यानी नंबर ऑफ यहाँ देखने हैं पद कितने हैं, संख्याएं कितनी हैं इसमें। तो n के लिए फार्मूला होता है, यानी n हमारा ये दर्शाता है यानी कुल पद इसमें। तो कुल पद कितने हैं हम पता करेंगे। तो कुल पद के लिए हमें निकालना होता है, यानी लास्ट की संख्या से, लास्ट की संख्या जैसे पचहत्तर है, लास्ट की संख्या से पहली संख्या को माइनस किया जाता है। और इसका सार्व अंतर जो होता है, यानी दो संख्याओं के बीच में जो अंतर होता है उससे डिवाइड किया जाता है। तो अंतर इसके बीच में है एक, यानी इक्कीस के बाद आ गई बाईस, तो अंतर मिल गया हमें एक। ठीक है, और इसमें प्लस एक कर देंगे। ठीक, अब इसे सॉल्व कर लेंगे तो कुल पदों की संख्या निकल आएगी। अब जैसे इसमें से पचहत्तर से इक्कीस को माइनस करेंगे तो पाँच से एक जाएगा, बचेगा यहाँ पर चार, और इधर बचेगा सात, सात से दो जाएगा, बचेगा पाँच। ठीक है, और यहाँ पर प्लस नीचे संख्या एक है, उससे कोई मतलब नहीं, तो प्लस एक इसमें जोड़ देंगे। तो अब हमारे पास संख्या टोटल मिल गई पचपन, यानी n की संख्या निकल आई है। तो n की संख्या कितनी हो गई, यानी कुल पद हो गए हमारे पचपन। तो सबसे पहले कुल पदों की संख्या निकालनी होगी, उसके बाद अब इन संख्याओं का योग पता करना होगा। तो योग का फार्मूला होता है, यानी पहली संख्या और लास्ट की संख्या का योग करना है, यानी पहली संख्या इक्कीस, लास्ट की संख्या है पचहत्तर। ठीक है, और दो से डिवाइड करना है और कुल पदों की संख्या से मल्टीप्लाई करना है। तो पचपन यहाँ पर रख देंगे, कुल पदों की संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहाँ पर डायरेक्ट हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो मिल जाएगा पाँच एक छः हो जाएगा, सात दो नौ हो जाएगा, गुणे यहाँ पर पचपन है और डिवाइड में कितना बचा, नीचे टू था, दो कम दो कट जाएगा, दो चौके आठ और दो अठ सोलह, अड़तालीस गुणे पचपन, इन दोनों का गुणा कर देंगे, अड़तालीस गुणे पचपन। जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो आपको संख्या मिल जाएगी छब्बीस चालीस, यानी दो हज़ार छः सौ चालीस आपको आंसर मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से जब मल्टीप्लाई कर लेंगे, मल्टीप्लाई करना आप लोगों को आता होगा, जैसे यहाँ पर अड़तालीस लिख लेंगे, ठीक है, पचपन यहाँ पर, आप इसे डायरेक्ट यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आंसर कितना मिल जाएगा, दो हज़ार।
छः सौ चालीस मिल जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, जैसे दो का पहाड़ा यहाँ पे दिया गया, यानी दो दो का अंतर इसमें। देखिए दो के बाद चार, चार में दो जोड़ेंगे छः, छः में दो जोड़ेंगे आठ। इसी तरीके से संख्याएं जो हैं साठ तक दी हैं। तो इसमें बताना है कुल संख्याएं कितनी हैं, कुल पद कितने हैं और इन सभी संख्याओं का योग कितना है। तो सभी संख्याओं का योग निकालने के लिए सबसे पहले एम एन एन यानी कुल पदों की संख्या पता करेंगे। तो कुल पदों की संख्या निकालने के लिए लास्ट वाली संख्या यानी साठ से प्रथम पद यानी पहला पद माइनस किया जाता है और सार्व अंतर यानी इन दोनों संख्याओं के बीच में जो अंतर चल रहा होता है उससे डिवाइड करेंगे। तो दो में दो जोड़ा तो चार मिला, यानी चार और दो के बीच में अंतर कितना है, दो का। चाहे अंतर यहाँ पे चेक करें, छः और चार के बीच में दो का ही अंतर है, तो यहाँ पर दो लिख देंगे और प्लस यहाँ पर वन करेंगे। ठीक, तो इस तरीके से इसे सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो इसमें साठ से दो जाएगा तो बचेगा अट्ठावन, डिवाइड करेंगे दो से और प्लस करेंगे वन, तो इसे दो से काटेंगे दो कम दो, दो दूनी चार और दो नाम अठारह, तो आ गया यहाँ पर यानी उनतीस प्लस एक बराबर कितना हो गया तीस। तो n की संख्या निकल के आ गई है, n बराबर कितना हो गया तीस, यानी कुल पद इसमें कितने हैं तीस हैं। ठीक है, तो तीस कुल पद हो गए। अब इन संख्याओं का हमें योग पता करना है। तो योग निकालने के लिए हमने क्या कहा था, पहली संख्या और लास्ट संख्या को जोड़ दिया जाता है, यानी दो प्लस साठ और दो से डिवाइड करेंगे और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे कुल पदों की संख्या से। तो कुल पद यहाँ पर हैं कितने, तीस। ठीक है, तो ये संख्या हमारी क्रॉस में है तो कट जाएगी, दो कम दो और यहाँ पर पंद्रह बार लग जाएगा, तो पंद्रह आ गया। इन दोनों को जोड़ देंगे तो यहाँ पर मिलेगा बासठ गुणे पंद्रह। ठीक है, तो बासठ गुणे पंद्रह, तो इन दोनों का आंसर अब हम निकाल सकते हैं यहाँ से। ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर लीजिए, पंद्रह दूनी तीस, तीन बचा पंद्रह छक्का नब्बे और तीन तिरानबे, यानी नौ सौ साठ इसका आंसर आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल तरीका था, इसे देख सकते हैं यहाँ पर नौ सौ तीस आंसर आ गया। इसी तरीके से अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर अंतर दो का है, यानी एक संख्या है, तीन है, पाँच है, सात है और सिक्सटी नाइन, उनहत्तर तक संख्या दी गई हैं। तो यहाँ पर भी हमें कुल पदों की संख्या ज्ञात करनी होगी। तो कुल पद कितने हैं, यानी कुल संख्या इसमें हैं कितनी जिनको जोड़ना है। तो n हमारा है कुल पद की संख्या, तो n बराबर, तो इसमें लास्ट वाली संख्या से माइनस किया जाता है, यानी उनहत्तर से एक माइनस करेंगे और सार्व अंतर जो होता है उसे डिवाइड करना पड़ता है। इन दोनों के बीच अंतर कितना है, दो का है, इन दोनों में देखेंगे दो का ही चल रहा है, तो दो से करेंगे और प्लस वन कर देंगे, जैसा हमने यहाँ पर किया था। ठीक है, तो यहाँ पर माइनस करेंगे तो इधर बचेगा हमारा सिक्सटी एट, ठीक है, और दो नीचे था और प्लस वन था। अब इन दोनों काट देंगे, फिर दो कम दो, दो तीन छः, ठीक है, दो चौके आठ और प्लस एक, तो यहाँ पर आ जाएगा चौंतीस प्लस एक बराबर कितना हो गया पैंतीस। ठीक है, तो कुल पद इसमें यानी कि कुल संख्याएं कितनी हो गई, एन बराबर पैंतीस हो गई, तो पैंतीस हमारी संख्याएं निकली। अब संख्याओं का योग कितना है, तो योग निकालने के लिए हमें पहली संख्या और लास्ट संख्या का जोड़ना पड़ेगा। तो एक हो गया उनहत्तर और डिवाइड करेंगे दो से, मल्टीप्लाई करेंगे कुल पदों की संख्या, यानी कुल कितनी संख्या है, कुल इसमें पैंतीस मिल गई तो पैंतीस यहाँ पे रख देंगे। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा, उनहत्तर में एक जोड़ेंगे सत्तर, तो आगे जोड़ लेते हैं यहाँ पर, तो सत्तर हो गया। सत्तर को डिवाइड करेंगे टू से और यहाँ पर है पैंतीस। अब दो से कट जाएगा कितनी बार, पैंतीस बार, दो तीन छः दो पंचे दस, पैंतीस, पैंतीस पैंतीस का गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा बारह सौ पच्चीस मिल जाएगा। बारह सौ पच्चीस इसका राइट आंसर है। तो ये था इसका तीसरा प्रश्न। और इस वीडियो का ये चौथा प्रश्न है। इसमें टाइप दिया गया वन से स्टार्ट संख्या एक दो तीन चार पाँच और साठ तक की संख्याएं, इन सभी संख्याओं का योग कितना है। ठीक है, तो यहाँ पर भी हमें संख्याओं की, यानी अब आप लोगों को पता है इसमें डिफरेंस क्या है, एक से लगातार संख्याएं साठ तक हैं, तो यानी एन की संख्या कितनी निकल आएगी साठ, यानी कुल इसमें संख्याएं कितनी होंगी साठ होंगी, क्योंकि कंटिन्यू एक से स्टार्ट हैं साठ तक हैं, तो कुल इसमें संख्याएं कितनी हैं तो बताएंगे आप साठ। तो इसको यहाँ पर सॉल्व करना बहुत ही आसान। अब योग आप डायरेक्ट यहाँ से निकाल सकते हैं। योग में पहली संख्या और लास्ट संख्या को जोड़ा जाता है, नहीं एक और यहाँ पर साठ दिया गया है और दो फार्मूले का था, दो से डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे कुल पद यानी कुल संख्याओं से, तो कुल संख्याएं कितनी हैं यहाँ पर साठ हैं। ठीक है, अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो मिल जाएगा इकसठ हो जाएगा, और डिवाइड करेंगे दो से गुणे यहाँ पर साठ, दो से काटेंगे तो ये तीस आ जाएगा, दो तीन छः जीरो, तो तीस आ गया। अब इन दोनों को यहाँ पर हम गुणा कर देंगे, इन दोनों के बीच में गुणा है। ठीक है, तो यहाँ पर तीन अक्कम तीन और तीन छाक अठारह, एक जीरो था, यानी अठारह सौ तीस। ठीक है, तो इस तरीके से हमने चारों प्रश्न चारों अलग अलग प्रकार से थे, सभी को सॉल्व किया। उम्मीद करते हैं आप लोगों को छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा।